इदीक, नाडर, जनतगे, सन्मानिय राज्य पालरिंडा, गनराचोक सवसंदेश एकके तेरवे गन्तंत्र दिवस के अउसर पर कलनाटक के लोगों को मेरी सुप काम नाए यह दिन हमारे देश के विकास के लिए कड़ा परिश्रम करने की हमारी प्रती ब्रजता की पुष्टी करने का अउसर है यह विशेश रूप से मौलिक कर्तवियों के अभियान के संदर्ब में नागरीकों के रूप में अपने कर्तवियों पर ध्यान केंद्रिश करने के लिए एक उप्यूप्त समय भी है कलनाचक रज्य कानून और व्यवस्ता बनाए रखने के लिए प्रभावी उपायों को लागू कर रहा है पुलीस को अप्राध्यों की रोगजान के साथ साथ स्वरीत जाच करने के लिए नविन्तम सेखने को और कारिय प्रणा लियाओं से देश किया जा रहा है पुजिया मात्मा गांधी जी का मानना था कि जिस दिन कोई महिला आदी रात को सड़क पर स्वतंत्र रुप से जा सकेगी उस दिन हम कह सकते हैं कि बारत के ने स्वतंत्रता आसल कर ली है यह सुर्णी सीच करने के लिए मैलाओं के लिए एक सूरसीत मोहल हो हमारे पुरुसों और बालकों को इस तरह से सिक्षित किया जाना चाहिए कि वे मैलाओं और लड़कियों के प्रती सन्मान के साथ व्यवार का व्यवार करना सिखे यह मेरी आसा है कि करनाटत जैसा अग्रणी राज्य जो आली में जारी गुड गवर्नास इंडेक्स रेंकिंग में सिस्रिय स्थान पर रहा वह देश के बाकी हिस्थों के लिए एक उत्कृष्ट उदारन सापित करेगा अगस्थ 2019 में करनाटक के कही जिल्लों को बारी बर्सा के कारण ऐसी मुश्किल समय का सामना करना पड़ा जिसे पिछले 118 वर्सों में देखा नहीं गया था और उपड़ी कृष्णा और विमा बेसिन में बांजों से अधिक पानी छोड़ने के कारण बाद आई थी सितेमबर और अक्टोबर में दोरान बहुत जारी बारीज जारी रही पिलाकर चैनित, एक सो सुकागरस और निमन भूजल सर वाले तालुकाओं में एक नई योजना वाटर सेट डेवलब्मेंट टू प्रिवेंट ड्रोट को लागू किया गया है किसान अमारे रास्का की रीडे, राजिय उनके कल्यान के लिए प्रतिबद है और केंद्र सरकार की प्रदान मंतरी किसान सन्माइन निदी योजना के तहर योगिय प्रुशी परिवार को प्रतिवर 6,000 रुप्य की वितिय सहाइता के अलावा राजिय सरकार दो किस्तों में प्रतिवर 4,000 रुप्य की अतीरिक्त वितिय सहाइता प्रदान कर रहा है इस प्रकार हर वर सभी पात्र किसानों को सिद्जे उनके खाते में 10,000 रुपिये प्राप्त होंगे। इस प्रकार हर वर सभी प्राप्त होंगे। तेजी लाई गई है। लगबत 55 करोल रुपिये की कुल अनुमानित लागत से बाल टेंग बरने वाली परियोजनाओं सही 20 अन्य परियोजनाओं को प्रसासनी के अस्विकृती दी गई है। वर्ष 2019 के दोरान 69,534 करोल रुपिये के निवेश को आकरशित करके एक निवेश गंतर्य के रुप में करनाटक राज्य देश में दूसरे स्थान पर रहा। राज्य में संपुर्णा उद्योगिक विकास के लिए और उत्री करनाटक के क्षेत्र में अधिक निवेश आकरशित करने के लिए फरवरी 2020 के दोरान गुबली में इन्वेंस्ट करनाटक कोंफरेंस आयोजीत की जाएगी। नमबर नवंबर 2019 में कलनाटक इन्वेशन ओथोरिटी की सापना की गई है। इसमें किसी भी कानुन के प्रावजन को छूट देना या दील देने की सक्तिया होगी ताकि नए आविश्कार को बड़ावा दिया जा सके और विजन गुरूप और स्टार्टप की सापना की गई है। कलनाटक नवीनिकरण उर्जा में 14,121 मेगावोट की संचई स्टापित क्षम्ता के साथ देश में सबसे आगे है। जो सबी संचई स्टापित क्षम्ता का 49,59% प्रती साथ है। मुझे यह गोशना करते हुए खुशी हो रही है की पावगडा में 2050 मेगावोट का अल्ट्रा मेगा सोलार पार्क पुरी तरह से कारियानवीत है। राजिया राजमार्ग विकास कारियक्रम के तहट राजमार्गों के 10,000 किलो मिटर के सुधार को मंजूरी दी गई है। 3,692 किलो मिटर के पहले चरण पर काम सुरू हो चुका है। बेंगलूर में ट्राफिक की भीड़ को कम करने के लिए सरकार ने बेंगलूरू और उसके आसपास की 156 किलो मिटर की वैकलिक्रम के चोड़ी करण और सुधार को सरकार ने करीब 148 किलो मिटर के बेंगलूरू उपनगरियर रेल नेटवर्क के कारियान वई के लिए मंजूरी दे दी है। जिसकी लागत 18,621 करोल रुपी है। इलेक्रिक वाहनों के इस्तमाल को बडावा देने के लिए वर्थमान वर्ष के दोरान बेंगलूर में 92 इलेक्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन सापित होंगे। सची वाले सभी प्रमुक विबागों के कारिया लएयो और महत्वपूर्ण जिल्ला कारिया लएयो में एक जन्युवारी 2020 से इउपिस का कारियान वहन सरू हो गया है। राजिय सरकार ने हाली में इगजेट के प्रकासन को भी सरू किया है। चालू वीत्वर्ष के दोरान प्री मेत्रिक में लगबग 16,00,00 चात्रों और पोस्ट मेत्रिक में लगबग 9,00,00 चात्रों को एकी कृत राज्य चात्रवूर्थी पोर्टर के माध्यम से चात्रवूर्थी प्रदान की जाएगी ऐदराबाद कल्नाटक सेत्र विकास बोर्ड का नाम बदल कर कल्यान कल्नाटक सेत्र विकास बोर्ड कर दिया गया है वर्थ 1920 के दोरान इस बोर्ड को 1500 करोड रुप्य आबंटित किये गए है और अतिरिक 1000 करोड रुप्य की स्विकृती दी गई है कल्यां कर्णाटक सेत्र में पहले हवाय अडे कलबुर्गी एरपोर्ट को 22 नवेंबर 2019 से चालू किया गया है राइक्यूर में IIIT की स्टापना की लंबे समय से चली आ रही मांग पूरी हो गई है पारत सरकार और राज्यसरकार ने चीक मुग्लूरू याजगिरी और हावेरी में नए मेडिकल कोलेज़ों की स्टापना के प्रस्ताव को मंजूरी दी है राज्य सरकार ने चिकावलापुरा में नए मेडिकल कोलेज की स्तापना को भी मंजूरी दी है इसके परिणाम स्वरुप कुल 6801 सीटे उपलब्द होगी 2019 के लिए STSP, TSP के तहट अनुसुचित जातियों और अनुसुचित जन जातियों के समगरा विकास के लिए 3445 करोर रुपिये की उप योजना स्विकृत की गई है हमारे देश में अपार क्षमता है अपनी विरासत, संस्कृती और परमपराओं को संरक्सित करते हुए हमें पुरानी दरनाओं और अंध विश्वास को छोड़ देना चाहिए और वैगनानिक विचारदारा, अखंडता और समर्पन के साथ अपने रास्त की प्रगति के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए इस दिन हमारी स्वतंतरता और रास्त के पुना निर्माण के लिए अनगिनत पुरुसों और मैलाओं के बलीदानों और योगदानों को याद करते हुए हम पुरी विनम्रता और इमानदारी के साथ उनके नक्से कदम पर चलने का संकल्प ले जय हिन, जय करनाटक, बारत बाता की जय सन्मानिय राज्च्य पालरी इंद गणराज्चिल्सव संटेश्य